This is Riya Sharma and welcome to Azilite Institute. So previous videos में हमने कवर किए ctet के प्रीवियस पेपर्स को जो कि पैडागॉजी से रिलेटेड थे और हिंदी से रिलेटेड भी हम एक वीडियो कवर कर चुके हैं। ये हिंदी से रिलेटेड सेकंड वीडियो है, ठीक है। इससे पहले हम सीडीपी का कंप्लीट सेक्शन इंक्लूडिंग एचपीजी के और साथ में हमारे पास में पैडागॉजी सीरीज़ सब्जेक्ट वाइज और other five hundred M C Qs for pedagogy कर कवर कर चुके हैं। अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हो तो हिंदी ग्रामर का हमने कुछ पोर्शन जो है वो कवर कर लिया है, आप उसकी उसको प्लेलिस्ट पे जा कर के देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो please subscribe Azilite Institute, visit playlist और जो भी सेक्शन आपको पसंद है या आपके इंटरेस्ट का है या आपको चाहिए आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा rscorner पर फर्स्ट जनवरी से लेकर के अभी तक के करंट अफेयर्स और साथ में न्यूज़पेपर के हाईलाइट्स जो है वो अपलोडेड है। सो आपको जो भी पसंद आए आप उस हिसाब से उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो विजिट कर सकते हैं, आपको लिंक जो है वो वीडियो के लिंक में ही मिल जाएगा। अब शुरू करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास में, निम्नलिखित में से गुरुमुखी पद में समास होगा, ठीक है। तो गुरुमुखी का सबसे पहले अगर हम विग्रह करें तो इसका मतलब होगा गुरु के समान मुख वाला, ठीक है। और हम जानते हैं कि जब हम क्या करते हैं, तुलना कर रहे होते हैं और आगे वाला शब्द जो है वो विशेषण होता है, पीछे वाला जो है वो हमारे पास में विशेष्य होता है, तो उसको हम किसकी श्रेणी में रखते हैं, बहुव्रीहि की श्रेणी में रखते हैं। तो ये हमारे पास में ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट हो जाएगा। गुरुमुखी गुरु के समान मुख वाला हमारे पास में बहुव्रीहि समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सपृष्ठ संघर्षी व्यंजन है, ठीक है। ऑप्शन है ज, ठ, थ या फ, ठीक है। इनमें से ज जो है वो हमारे पास में ज जो है स्पष्ट संघर्षी व्यंजन है, ऑप्शन नंबर वन हमारे पास में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस शब्द समूह को चुनिए जो श्यामा शब्द के विभिन्न अर्थों को व्यक्त करता हो, ठीक है। ऑप्शंस है राधा, यमुना, कोयल। दूसरा है कोल, काली, कोयल, रात्रि। तीसरा है यमुना, रुक्मणी, राधा। चौथा है रुक्मणी, कोयल, रात्रि, ठीक है। तो तैंतीसवें क्वेश्चन का हमारे पास में जो करेक्ट आंसर है वो है पहला, राधा, यमुना और कोयल, ये तीनों नामों को श्यामा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो श्यामा के विभिन्न अर्थों को व्यक्त करने वाले जो शब्द हैं वो है राधा, यमुना और कोयल। Option number one is correct for question number thirty three. Move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो सुरभि सुरभि युग्म का सही अर्थ युग्म है, ठीक है। सुरभि सुरभि युग्म का सही अर्थ युग्म है। ऑप्शंस है गाय कमल, सुगंध गंगा, सुगंधित दूध, सुगंध गाय, ठीक है। तो सुरभि सुरभि युग्म का जो सही अर्थ है वो है हमारे पास में ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। सुरभि का अर्थ है सुगंध और दूसरी सुरभि का अर्थ है गाय, ठीक है। तो option number four is correct here.
नेक्स्ट है हमारे पास में यण संधि का उदाहरण है। ऑप्शंस हैं अभ्यर्थी, नवोढ़ा, शुभेच्छा या प्राप्तोदक। ठीक है, तो यण संधि का हमारे पास में इसमें से उदाहरण जो करेक्ट है वो है सबसे पहला अभ्यर्थी। ठीक है, अभ्यर्थी जो है वो यण संधि का उदाहरण है। ओके, अभि प्लस अर्थी इसमें जो है वो संधि करके आएगा। ठीक है, अभि में छोटी ई और अर्थी का अ, ई और अ मिलकर के य बने हैं और ये यण संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो हमें गद्यांश को ध्यान से पढ़ना है और निम्नलिखित विकल्पों में से उचित विकल्पों को चुनना है। ठीक है, तो सबसे पहले गद्यांश को अच्छे से पढ़ लेते हैं। गद्यांश है हमारे पास में महाभारत में कृष्ण से संबद्ध आख्यान भी है और प्रसिद्ध काव्य भगवत गीता भी। ठीक है, तो महाभारत में कृष्ण से संबद्ध आख्यान भी है और प्रसिद्ध काव्य भगवत भगवत गीता भी। गीता के दर्शन के अलावा इस ग्रंथ में शासन कला और सामान्य रूप से जीवन के नैतिक और आचार संबंधी सिद्धांतों पर जोर दिया गया है। धर्म की इस बुनियाद के बिना ना सच्चा सुख मिल सकता है और ना समाज में एका रह सकता है। ठीक है, किसके बिना? धर्म की बुनियाद के बिना। इसका लक्ष्य है लोकमंगल, किसी विशेष वर्ग का नहीं बल्कि पूरे विश्व का। लेकिन धर्म स्वयं सापेक्ष है और सत्यनिष्ठा, अहिंसा आदि जैसे कुछ बुनियादी सिद्धांतों को छोड़कर खुद समय और मौजूदा परिस्थितियों पर निर्भर करता है। ठीक है, ये सिद्धांत टिकाऊ हैं और अपरिवर्तनशील भी, परंतु इसके अलावा धर्म जो कर्तव्यों और जिम्मेदारियों का सम्मिश्रण है, समय के साथ बदलता है। अहिंसा पर यहाँ और दूसरी जगहों पर भी जो बल दिया गया है वह दिलचस्प है, क्योंकि अहिंसा और किसी अच्छे मकसद के लिए संघर्ष करने में प्रत्यक्ष रूप से कोई विरोध नहीं दिखाई पड़ता। पूरे महाकाव्य का केंद्र एक विराट युद्ध है। ठीक है, सो अब करेंगे हम इससे रिलेटेड क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है हमारे पास में, आख्यान का पर्याय है। ठीक है, आख्यान का पर्याय है। ऑप्शंस है कथाएं, उपदेश, विमर्श या काव्य। ठीक है, तो आख्यान का मतलब होता है कथाएं। क्या होता है इसका मतलब? कथाएं। तो हमने फर्स्ट स्टेटमेंट में ही किया था, क्या किया था हमने? हमने किया महाभारत में कृष्ण से संबंध आख्यान भी हैं, यानी कि कथाएं भी हैं और प्रसिद्ध काव्य भगवत गीता भी, मतलब कथाएं भी हैं और काव्य भी है। ठीक है, काव्य की फॉर्म में क्या है? भगवत गीता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, धर्म का बुनियादी सिद्धांत क्या है? ठीक है, तो हमारे पास में ऑप्शंस हैं अनुष्ठान, उपासना, सत्य, अहिंसा या तपस्या। ठीक है, तो हमने अभी अभी किया कि हमारे पास में जो धर्म का बुनियादी सिद्धांत है वो क्या है? सत्य और निष्ठा है। ठीक है, आप यहाँ पे देखिए सत्य निष्ठा। ठीक है, इसमें इन्होंने डायरेक्टली स्टेटमेंट भी दे रखी थी। वन सेकेंड, यस, धर्म की बुनियाद के बारे में यहाँ पर बात चल रही है और इसमें उन्होंने सत्यनिष्ठा दिया है, ठीक है। सो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हमारे पास में क्या है? सत्य अहिंसा, ठीक है। Option number three is correct here. Next question है, धर्म किस प्रकार सापेक्ष है, ठीक है। अब ऑप्शन है, यह समुदायों के अनुसार बदलता है, यह निरंतर बदलता रहता है, यह समय और परिस्थितियों के अनुसार बदलता है, या यह अपरिवर्तनीय है। ओके, तो हमारे पास में ये लिखा था धर्म के बारे में कि यह समय के, ठीक है, धर्म जो है, धर्म के बारे में यहाँ पे बात चल रही है और यह समय के, ये देखिए, साथ बदलता है। तो इसका जो कौन सा क्वेश्चन ऑप्शन ठीक हो जाएगा कि यह समय के साथ बदलता है, यानी कि समय और परिस्थितियों के अनुसार बदलता रहता है। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत है, ठीक है, क्या है ये? एक महाकाव्य है, एक आख्यायिका है यानी कि कथाओं का संकलन है, एक प्रबंध काव्य है, या फिर एक प्रहसन है, ठीक है। तो महाभारत जो है वो क्या है? महाकाव्य है। क्या है? महाकाव्य। Option number two is correct here. Next है, महाभारत में सम्मिलित है, आ, लिखा है गीता, कृष्ण के आख्यान, कुरुक्षेत्र का युद्ध, या ये सभी। तो ये सारे के सारे उसमें इंक्लूडेड हैं, ठीक है। ये गीता भी उसी का पार्ट है, कृष्ण की कथाएं भी उसमें है, कुरुक्षेत्र का युद्ध भी उसमें है, तो ये सभी यानी कि ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अमृत का पर्याय है, ठीक है। तो अमृत का हमारे पास में जो पर्याय है वो है ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि अमी, ठीक है। अमी जो है वो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number three is correct here. Next है हमारे पास में धनुष टंकार का संधि विच्छेद है, ठीक है। धनुष टंकार का जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो क्या बनेगा? धनु प्लस टंकार, धनु प्लस टंकार, तो option number one is correct here. Next question है हमारे पास में शक्तिशाली की विजय अर्थ वाली लोकोक्ति है, ठीक है। शक्तिशाली की विजय यानी कि ऑप्शन है एकता में बल है, अपना हाथ जगन्नाथ, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जाको राखे साइयाँ मार सके ना कोई। तो जिसकी लाठी उसकी भैंस यानी कि जिसके पास पावर होगी उसकी ही भैंस होगी, ठीक है, विजय उसकी ही होगी। तो शक्तिशाली की विजय ऑप्शन वाली करेक्ट ऑप्शन है, करेक्ट लोकोक्ति है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। Option number three is correct here. Next question है, निम्नलिखित में से हतभागी का स्त्रीलिंग है, ठीक है। तो हतभागी का स्त्रीलिंग है हतभाग्या, तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो हमारे पास में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्षणिक शब्द का विपरीतार्थक है, ठीक है। तो क्षणिक का हमें जो विपरीतार्थक होता है वो क्या है हमारे पास में?
शाश्वत, ठीक है, शाश्वत यानी कि option number one is correct here. Next question है, प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। क्या नहीं है? ऑप्शन है विद्यार्थियों को सस्वर वाचन में सक्षम बनाना, विद्यार्थियों को शुद्ध उच्चारण के लिए प्रेरित करना, विद्यार्थियों को सुलेख और श्रुतलेख लिखने में सक्षम बनाना, व्याकरण के नियमों का विशद ज्ञान देना। ठीक है, तो इसका जो हमारे पास में करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। हमें व्याकरण का ज्ञान जो है वो प्राइमरी क्लासेस में नहीं देना होता है। ठीक है, ये हमारा जो है वो प्राइमरी एम नहीं होता है। नेक्स्ट है, निबंध में शुद्ध रूप से लिखा वाक्य है, अनजाने में कर दिया, वे बड़े अच्छे खिलाड़ी हैं, पुस्तकों में यह बहुत श्रेष्ठ है, यह सुंदरतम साड़ी है। ठीक है, तो शुद्ध वाक्य इसमें क्या है, यह सुंदरतम साड़ी है, तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सो अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट, अनुकंपा का सही शाब्दिक अर्थ है। ऑप्शन है हमारे पास में अपने से बड़ों पर प्रसन्न होकर उनकी भलाई करना, किसी के दुख से दुखी होकर उस पर कृपा करना, किसी को विशेष सहयोग देना या उपरोक्त सभी। ठीक है, तो इसका हमारे पास में सेकंड आंसर जो है वो सेकंड ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा कि किसी के दुख से दुखी होकर उस पर कृपा कर देना अनुकंपा कहलाता है। कहानी सुनाने का मूल उद्देश्य होना चाहिए। ऑप्शंस है बच्चों को प्रसन्न करना, बच्चों को एकाग्रचित करना, बच्चों को की कल्पना शक्ति का विकास करना या बच्चों को अनुशासन में रखना। तो हमारे पास में इसका करेक्ट आंसर होगा कल्पना शक्ति का विकास करना। ठीक है, जब भी हम कोई कहानी सुनते हैं, जैसे हम परियों के बारे में कहानी सुनते थे तो हमारे अंदर इमेजिनेशन विकसित होती थी। ठीक है, तो कल्पना शक्ति का विकास करना कहानी सुनाने का मूल उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक को भाषा पढ़ाते समय किस माध्यम का सर्वप्रथम प्रयोग करना चाहिए? ऑप्शंस हैं पाठ्यपुस्तक का, सामान्य बोलचाल का, श्यामपट्ट का या प्रश्नोत्तर का। तो इसको हमारे पास में शिक्षक को सामान्य बोलचाल की भाषा का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि बच्चे जो है वो एकदम से अपनी रियल लाइफ से एकदम से टॉपिक में एंटर कर जाएं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। शांति संधि से पूर्व प्रधानमंत्री ने वरिष्ठ मंत्रियों के साथ डैश किए। ठीक है, ऑप्शन है चर्चा, मंत्रणा, बैठक या वार्ता। ठीक है, तो उन्होंने मंत्रणा की। मंत्रणा इसके लिए जो है वो हमारे पास में करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Question number sorry option number two यहाँ पर करेक्ट है। ओके, मंत्रणा का मतलब होता है सलाह करना, परामर्श करना या विचारधारा एक दूसरे के साथ साझा करना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीतने की इच्छा के लिए शब्द है। ओके, जीतने की इच्छा के लिए हमारे पास में शब्द है। ऑप्शन है जीजीविषा, जिगरीषा, जिगत्सा या जिगीषा। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जिगीषा, यानी कि option number four is correct here. Next question है, निम्नलिखित में से विदेशी शब्द नहीं है। ऑप्शंस हैं हमारे पास में चाकू, पपीता, गमला या खिड़की। ठीक है, तो खिड़की जो है वो हमारे पास में विदेशी शब्द नहीं है, जबकि बाकी के विदेशी हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में भाषा की सबसे छोटी इकाई है। ऑप्शंस है लिपि, वर्ण, शब्द या वाक्य। ठीक है, तो वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है और वर्णों के और अधिक टुकड़े करना जो है वो संभव नहीं है। ठीक है, इसलिए वर्ण हमारे पास में सबसे छोटी इकाई होती है भाषा की। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से सही वर्तनी वाला शब्द है। ऑप्शंस हैं अनिर्णित, आशीर्वाद, षष्ठम या शहंशाह। ठीक है, तो इसमें सही वर्तनी वाला जो शब्द है वो है ऑप्शन नंबर टू, यानी कि आशीर्वाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव में अप्रत्यय है, सॉरी मानव में प्रत्यय है। ऑप्शंस हैं अ, व, अव, नव। ठीक है, तो मानव में हमारे पास में जो प्रत्यय है वो है अ। ठीक है, तो option number A is correct, one is correct here. Next है हमारे पास में देवनागरी लिपि के संदर्भ में कौन से कथन सत्य हैं? ऑप्शंस है देवनागरी में एक ध्वनि के लिए एक ही प्रतीक है, देवनागरी में विदेशी ध्वनियों को व्यक्त करने की क्षमता है, देवनागरी दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है, देवनागरी में वर्णों की संख्या रोमन लिपि से कम है। ठीक है, तो देव देवनागरी लिपि के संदर्भ में कौन से कथन सत्य हैं ये हमने फाइंड आउट करना है और इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो वो होगा नंबर वन, यानी कि पहली और दूसरी जो हमारे पास में कथन है वो सत्य है। देवनागरी में एक ध्वनि के लिए एक ही प्रतीक है, देवनागरी में विदेशी ध्वनियों को व्यक्त करने की क्षमता भी है। ठीक है, लेकिन इसको हम दाईं से बाईं ओर नहीं, बाईं से दाईं ओर लिखते हैं। ठीक है, और दूसरी चीज़ कि देवनागरी में वर्णों की संख्या रोमन लिपि से कम है, नहीं रोमन लिपि से ज़्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में प्राथमिक स्तर पर बच्चे किस प्रकार की कविताएं पसंद करते हैं? ऑप्शंस हैं जो तुकांत ना हो, जो कोई सीख देती हूँ, जो लयात्मक और गयात्मक हो, या उपरोक्त सभी। ठीक है, तो इसका जो हमारे पास में थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड ऑप्शन है वो सही है। ठीक है, कि जिसमें लय आए, लयात्मकता और ज्ञात्मकता हो, ऐसी कविताएं छोटे बच्चे जो है वो ज़्यादा इंटरेस्ट से सुनते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में कविता शिक्षण के अंतर्गत सिखाने का मुख्य उद्देश्य है। ऑप्शन है शब्द भंडार वृद्धि, भावों की अनुभूति, तुकबंदी का ज्ञान या रोमांच की अनुभूति। ठीक है, तो कविता शिक्षण के अंतर्गत सिखाने का मुख्य उद्देश्य हमारे पास में क्या रहता है? भावों की अनुभूति। ठीक है, इसमें कवि के भावों को जो है वो हम व्यक्त करते हैं और बच्चे भी उसको भावों से सुनते हैं। ठीक है, सो टीचर के इंटरेस्ट भी मैटर करता है, तो भावों की अनुभूति जो है वो कविता शिक्षण के अंतर्गत सिखाने का मुख्य उद्देश्य रहता है। लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ण का मूल उच्चारण हिंदी में प्रचलित नहीं है? ऑप्शंस है श्र, क्ष, री या श, ठीक है। तो इसका जो हमारे पास में थर्ड ऑप्शन है री, ठीक है, इसका मूल उच्चारण हिंदी में नहीं संस्कृत में प्रचलित है, ठीक है। Option number three is correct here. तो इसी के साथ में हमारा हिंदी का वीडियो भी ख़त्म होता है और इस तरीके से हम इसके क्वेश्चन आंसर्स को कर रहे हैं। I hope आप पैसेज को भी अच्छे से कर पाए होंगे और क्वेश्चंस को भी समझ पाए होंगे, एडिशनल इन्फॉर्मेशन को भी आपने अच्छे से ग्रेस्प किया होगा और आप Azilite Institute के अंतर्गत आने वाली जो वीडियोस हैं उनको अच्छे से सीख रहे होंगे। आपके जो भी व्यूज़ हों आप कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं, आपके विचारों का स्वागत है, ठीक है। आप सब्सक्राइब करें Azilite Institute को, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ में, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट कीजिएगा और साढ़े बारह बजे जो है वो हम वीडियो डेली अपलोड करते हैं, ठीक है। सो आप इसको ज़रूर चेक कर लीजिए, कर लिया कीजिएगा, ठीक है। इसी के साथ में वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. Stay tuned, bye bye.